हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे petrol price hike in India. India के अंदर कॉन्टिन्यूसली पेट्रोल के प्राइस बढ़ते जा रहे हैं, इसके पीछे क्या रीजंस हैं, इस पर बात करने से पहले हम जानेंगे कुछ बेसिक नॉलेज जो कि आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। इंटरनेशनल मार्केट में क्रूड ऑयल बैरल के हिसाब से आता है। एक बैरल के अंदर 159 लीटर क्रूड ऑयल होता है। जून में जिसका प्राइस 72.54 डॉलर पर बैरल था। इंडियन करेंसी के हिसाब से अप्रॉक्सीमेटली इसकी कॉस्ट 5316 INR हो जाती है। अगर इसको देखा जाए तो भारत के अंदर पर लीटर क्रूड ऑयल की प्राइस 32.39 लीटर हो जाती है। इंडिया में एवरीडे एट 6 AM petrol के प्राइस रिवाइज और डिटरमाइन किए जाते हैं। इंडिया क्रूड ऑयल की जितनी इसकी कैपेसिटी है, टोटल कैपेसिटी का 85% क्रूड ऑयल इंपोर्ट करता है, जिसके अंदर ओपेक और सऊदी अरेबिया का 86% हिस्सेदारी होती है। अपनी रेस्ट ज़रूरतों को अदर्स कंट्री और लोकल कैपेसिटी से पूरा करता है। In different parts of India, यानी भारत के अलग-अलग राज्यों में पेट्रोल का प्राइस अलग-अलग होता है। इसके पीछे का रीज़न है लोकल टैक्सेस, वैट और फ्रेट रेट। वैट लगाने का तरीका और वैट रेट अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग होता है। लोकल टैक्सेस अलग-अलग होते हैं, जिसके चलते भारत के अलग-अलग राज्यों में पेट्रोल का प्राइस भी अलग-अलग होता है। अब बात करते हैं पेट्रोल प्राइस के हाई होने की। मेनली फोर फैक्टर्स होते हैं जो पेट्रोल प्राइस को इन्फ्लुएंस करते हैं, जिसमें से पहला है क्रूड ऑयल, यानी इंटरनेशनल मार्केट के अंदर क्रूड ऑयल का प्राइस कितना है। इसका मतलब है यानी सरकार क्रूड ऑयल खरीदने के लिए किसी कंपनी को कितना चार्ज कर रही है। 2014 से पहले क्रूड ऑयल बहुत महंगा आता था, लेकिन 2014 के बाद से इंटरनेशनल मार्केट के अंदर क्रूड ऑयल की डिमांड कम हुई, जिससे इसके रेट भी कम हो गए। लेकिन क्या रीज़न है कि 2014 से पहले पेट्रोल सस्ता था और 2014 के बाद पेट्रोल महंगा हो गया। इसे आप दूसरे पॉइंट में अच्छे से समझेंगे। Second reason, excise duty charge by the government. Excise duty जो है सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा ली जाती है। पेट्रोल के ऊपर एक्साइज ड्यूटी सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा कितनी लगाई जा रही है, पेट्रोल प्राइस को इन्फ्लुएंस करती है। अगर एक्साइज ड्यूटी का गवर्नमेंट द्वारा चार्ज ज़्यादा लिया जा रहा है तो पेट्रोल प्राइस हाइक हो जाता है, लेकिन अगर पेट्रोल के ऊपर एक्साइज ड्यूटी गवर्नमेंट द्वारा कम लगाई जा रही है तो पेट्रोल का प्राइस कम हो जाता है। जैसे 2014 से पहले इंटरनेशनल मार्केट के अंदर क्रूड ऑयल का प्राइस ज़्यादा था, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा एक्साइज ड्यूटी कम ली जा, ली जाती थी, जिसके कारण इंडिया के अंदर यानी भारत के अंदर पेट्रोल का प्राइस कम होता था। लेकिन 2014 के बाद से एनडीए की सरकार आने पर पेट्रोल का प्राइस तो कम हो गया, इंटरनेशनल मार्केट के अंदर क्रूड ऑयल की डिमांड कम हुई, जिससे क्रूड ऑयल का प्राइस कम हो गया, लेकिन एक्साइज ड्यूटी सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा ज़्यादा ली जाती थी, जिसके कारण पेट्रोल का प्राइस हाइक हो गया।
तीसरा रीज़न डीलर कमीशन, यानी जिससे भी हम पेट्रोल भरवाने जाते हैं उस डीलर को कितना कमीशन जा रहा है। बेसिक पेट्रोल प्राइस पर डीलर कमीशन को जोड़ा जाता है। उसके बाद गवर्नमेंट द्वारा यानी स्टेट गवर्नमेंट द्वारा और सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा अपने टैक्सेस चार्ज किए जाते हैं, जिससे टैक्सेस की कीमत बढ़ जाती है और पेट्रोल प्राइस भी हाइक हो जाता है। चौथा रीज़न वैट यानी वैल्यू एडेड टैक्स, जो कि स्टेट गवर्नमेंट द्वारा लिया जाता है। हर स्टेट गवर्नमेंट का वैट लगाने का तरीका और वैट लेने का तरीका अलग-अलग होता है। इसलिए देखा जाता है कि भारत के अंदर जितने स्टेट हैं लगभग सभी स्टेट के अंदर पेट्रोल का प्राइस भी अलग-अलग होता है, क्योंकि हर गवर्नमेंट द्वारा अपना वैल्यू एडेड टैक्स यानी वैट लगाने का तरीका अलग होता है, जिसके कारण अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग पेट्रोल का प्राइस देखा जाता है। और भी कुछ छोटे-छोटे रीजंस होते हैं जो पेट्रोल प्राइस को हाइक करते हैं, जैसे पेट्रोल प्राइस हाइक होने पर ट्रांसपोर्टेशन महंगा हो जाता है। अब एक स्टेट से दूसरे स्टेट पर पेट्रोल ले जाने में जो ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा आता है वो भी पेट्रोल प्राइस को हाइक कर देता है, यानी दोनों एक दूसरे से कोरिलेट होकर के एक दूसरे के प्राइस को बढ़ाते हैं। क्रूड ऑयल जो कि डार्क स्टिकी लिक्विड होता है, इसको बिना रिफाइनिंग के यूज़ नहीं किया जाता। रिफाइनिंग के बाद ही इसको पेट्रोल और डीजल के अंदर बदला जाता है। और जितनी अच्छी टेक्नोलॉजी इंडिया के अंदर इसको क्रूड ऑयल को पेट्रोल और डीजल में बदलने की होगी, उतना ही हमारा रिफाइनिंग के अंदर खर्चा कम होगा। रिफाइनिंग भी एक रीज़न बनता है जो कि पेट्रोल के प्राइस को डीजल के प्राइस को हाइक कर देता है। अब एक बार आप खुद देखिए कि यूनियन पेट्रोलियम मिनिस्टर ने पेट्रोल प्राइस हाइक के ऊपर क्या कहा।
आज मैं स्वीकार करता हूं, आज की जो प्राइस आई है ये नागरिकों को, कंज्यूमर को दिक्कत दे रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन भारत सरकार हो या राज्य सरकार है, कोरोना में लगभग पैंतीस हजार करोड़ से ज्यादा एक साल के अंदर टीका में खर्चा हो रहा है।
अब बात करते हैं कि पेट्रोल प्राइस को कम करने के लिए क्या किया जा सकता है। इसके लिए गवर्नमेंट और हम यानी सामान्य नागरिक ही बहुत कुछ कर सकते हैं। पहले बात करते हैं गवर्नमेंट, यानी सेंटर और स्टेट दोनों गवर्नमेंट अपने टैक्सेस को कम करके और अपने अन्य चार्ज को यानी अदर चार्जेस जो गवर्नमेंट द्वारा लिए जाते हैं उसको कम करके पेट्रोल प्राइस को कम कर सकती है। जैसा कि अभी आपको बताया था 2014 से पहले इंटरनेशनल मार्केट में क्रूड ऑयल जो था महंगा था, लेकिन गवर्नमेंट ने अपने टैक्सेस को कम रख करके इंडिया के अंदर पेट्रोल प्राइस को कम रखा। लेकिन 2014 के बाद से इंटरनेशनल मार्केट के अंदर क्रूड ऑयल की डिमांड घट गई, जिसके कारण इसके पेट्रोल क्रूड ऑयल के प्राइस जो थे नीचे आ गए। लेकिन गवर्नमेंट ने अपनी इनकम के लिए टैक्सेस को बढ़ा करके रखा और दिन पे दिन बढ़ाती गई, जिसके कारण पेट्रोल के प्राइस बढ़ रहे हैं। इसलिए गवर्नमेंट के द्वारा, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट हो या स्टेट गवर्नमेंट हो, अपने टैक्सेस को डिक्रीज़ करके और अपने अदर चार्जेस को डिक्रीज़ करके पेट्रोल प्राइस को कम किया जा सकता है। दूसरे पे बात करते हैं लोगों के अंदर एक अवेयरनेस फैलाई जा सकती है कि अपने प्राइवेट यानी पर्सनल जितने भी इनके व्हीकल हैं इसको कम यूज़ करके पब्लिक ट्रांसपोर्ट को ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें। तीसरे पे बात करते हैं, गवर्नमेंट को इलेक्ट्रिक व्हीकल पर बहुत ज़्यादा फोकस करना चाहिए, जिससे पेट्रोल की डिमांड कम हो जाएगी। पेट्रोल की डिमांड कम होने पर पेट्रोल के प्राइस भी नीचे आ जाएंगे। इसलिए गवर्नमेंट को और प्राइवेट सेक्टर को भी इलेक्ट्रिक व्हीकल पर सबसे ज़्यादा फोकस करना चाहिए। इसके लिए हम प्रेजेंट टाइम पर एक एग्जांपल ले सकते हैं, टेस्ला कंपनी। टेस्ला कंपनी आई है और महिंद्रा तथा अन्य और कंपनी जैसे टाटा ने भी इलेक्ट्रिक व्हीकल पर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना शुरू कर दिया है। गवर्नमेंट को इंडस्ट्रियल सेक्टर के लिए पहले से ही कुछ ऑल्टरनेटिव प्लान करके रखना चाहिए और गवर्नमेंट को खुद की डिपेंडेंसी पेट्रोल के ऊपर कम करनी चाहिए, जिससे भारत के अंदर पेट्रोल की डिमांड कम होगी और डिमांड कम होने पर पेट्रोल के प्राइस भी कम होंगे। इसलिए गवर्नमेंट को खुद की डिपेंडेंसी कम करनी चाहिए और इंडस्ट्रियल क्षेत्र के लिए कुछ ऑल्टरनेटिव प्लान पहले से ही करके रखना चाहिए। अदर ऑप्शन पेट्रोल प्राइस को जीएसटी के अंदर ला करके होगा, जो कि सबसे अच्छा ऑप्शन होगा। अगर पेट्रोल प्राइस को जीएसटी के अंदर लाया जाता है तो पेट्रोल प्राइस बहुत ही कम हो जाएगा। प्रेजेंट टाइम में स्टेट गवर्नमेंट द्वारा और सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा अपने अपने टैक्सेस लिए जाते हैं, जो कि पेट्रोल प्राइस को बढ़ा देता है। लेकिन जीएसटी के अंदर लाने के बाद एक ही टैक्स लिया जाएगा, जिसके कारण पेट्रोल प्राइस कम हो जाएगा, क्योंकि बेसिक प्राइस पर डीलर कमीशन को ऐड करने के बाद भी अगर जीएसटी के मैक्सिमम स्लैब यानी कि 28% का टैक्स भी लिया जाता है, तभी भी पेट्रोल का प्राइस प्रेजेंट के मुकाबले कम ही रहेगा। इसलिए जीएसटी बहुत ही हेल्पफुल हो सकती है पेट्रोल प्राइस को कम करने के लिए। जो आपको इन्फॉर्मेशन दी है पेट्रोल प्राइस हाइक होने की और पेट्रोल प्राइस को कम किस तरीके से किया जा सकता है, अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.